इस वीडियो में मैं आपको सेंट्रल इंडस्ट्रियल सेक्रेटरी फोर्स यानी कि CISF के द्वारा जो कांस्टेबल फायर के लिए ऑनलाइन रिक्रूटमेंट आई है उसकी फॉर्म फिलिंग प्रोसेस के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। आगे मैं आपको बताऊं तो इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट कर दी गई है। मैं अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करूँ तो यहाँ आप देख सकते हैं इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस से लेकर आप तीस नौ दो हज़ार चौबीस तक इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। इसके लिए आपको ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ पास है तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इस नोटिफिकेशन के बारे में मैंने पहले एक वीडियो बना दिया है जिसमें मैंने कंप्लीट इस नोटिफिकेशन को डिस्कस किया है कि इसमें आपकी कौन-कौन सी पोस्ट होने वाली है, कितने नंबर्स ऑफ पोस्ट होने वाली है, एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या है, आपकी एज कितनी होनी चाहिए, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, आपकी जो एग्जामिनेशन होगी वो किस मोड पर होगी। इस तरह की जितनी भी आपकी जनरल क्वेरीज होती है वो सारी मैं उस वीडियो में डिस्कस कर दिया हूँ मैंने, तो आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर से ही देख ले। और अगर आपको लगती है कि आप एलिजिबल है इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए तो आपको फॉर्म कैसे फिल करनी है उसके लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर एक लिंक मिलेगी। आप उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह के पेज पर आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करनी होगी। अगर आपने CISF के लिए कोई भी पहले फॉर्म फिल की होगी तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट लॉगिन कर कर फॉर्म फिलअप करनी है। और अगर आप पहली बार यहाँ पर सेंट्रल इंडस्ट्रियल सेक्रेटरी फोर्स की कोई भी फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करनी होगी। वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी नेम को लिख देनी है। नेम आप अपने मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट पर जो नाम होगी वही इसी को सारे आप यहाँ पर इंटर करेंगे और आप मिस्टर मिसेस या फिर श्री ये सब चीज़ों का यूज़ नहीं करेंगे। फिर आपको उसी नाम को वेरीफाई करनी है अपने। फिर आपसे पूछी जा रही है कि आपने कभी अपना नाम चेंज किया, अगर आपने की है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। फिर आपसे फादर्स नेम आपकी पूछी जाएगी, फादर्स नेम इंटर करेंगे, फादर्स नेम को कंफर्म करेंगे, मदर्स नेम को इंटर करेंगे, मदर्स नेम को कंफर्म करेंगे। डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पर कैलेंडर के ऑप्शन पर क्लिक कर कर आपको चूज कर लेनी है। फिर उसी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर आपको अगेन कंफर्म कर लेनी है। फिर अपनी जेंडर यहाँ सेलेक्ट करनी है, जेंडर को कंफर्म करनी है, इस कैप्चा को फिल करनी है। उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है। आगे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपकी पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी। अब आपको स्क्रॉल करनी है, फिर आपको अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स को इंटर करनी होगी। उसके लिए आपको सबसे पहले अपनी मोबाइल नंबर को इंटर करनी है, फिर उसी मोबाइल नंबर को कंफर्म कर लेनी है। फिर आपको ईमेल आईडी इंटर करनी है, फिर उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर कंफर्म कर लेनी है। आप एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो भी आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड होगी वो इसी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर आपको सेंड की जाएगी। तो जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप यूज़ करते होंगे उसी को आप यहाँ पर इंटर करेंगे। फिर आप I agree के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, फिर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक रजिस्ट्रेशन आईडी और एक पासवर्ड सेंड कर दी जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चली आनी है। बैक आने के बाद आपको सबसे पहले अपनी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को आपको वेरीफाई करनी होगी। उसके लिए आपको यहाँ पर verify mobile number and email ID के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। फिर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर इंटर करनी होगी।
रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर सेंड कर दी गई होगी। फिर आपको जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करनी है, ओटीपी सेंड की जाएगी ईमेल और आपके मोबाइल नंबर पर। दोनों ईमेल को आपको इंटर कर कर वेरीफाई कर लेनी है। वेरीफाई करने के बाद अब आपको यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करनी है, या फिर आपके सामने में अगर इस तरह की पेज ओपन हो तो आपको यहाँ पर करंट ओपनिंग्स में से दिखाई देगी जो जो भी ओपनिंग्स अभी ऑन गोइंग होगी। यहाँ आप देख सकते हैं कांस्टेबल फायर 2024 मेल के लिए ये फॉर्म अभी ऑन गोइंग है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करनी है। फिर आपको अपनी रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ इंटर करनी है, पासवर्ड इंटर करनी है, फिर आपको ये कैप्चा को फिल करनी है, फिर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि CISF के इस official Website पर जब आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसमें अगर आपने कोई भी अपनी गलत इन्फॉर्मेशन को अगर आप फिल करते हैं तो आप उसे कभी फिर दोबारा चेंज नहीं कर पाएंगे। तो आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन को काफ़ी अच्छे से करेंगे, सारी चीज़ों को आप ध्यान से इंटर करेंगे। फिर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के बाद इस फॉर्म को फिल करते समय अगर आपने कोई भी गलती कर दी होगी तो उस गलती को सुधारने के लिए आपको दो सौ रुपये की बाद में चार्ज देनी होगी। यानी कि जब फॉर्म की करेक्शन की डेट आएगी उस समय आपने अगर कोई भी चीज़ को गलती कर दी होगी या फिर फॉर्म फिल करते समय कोई भी डिटेल्स आपने अगर गलत इंटर कर दी होगी तो उसे सुधारने के लिए आपको दो सौ रुपये की चार्ज देनी होगी। तो आप इस फॉर्म को काफ़ी अच्छे से फिल करेंगे और अगर आप इस फॉर्म को अपने से फिल कर रहे होंगे तो अच्छी बात है, और अगर आप इस फॉर्म को अपने से फिल नहीं कर पा रहे होंगे और किसी साइबर कैफे पर जाकर अगर आप इस फॉर्म को फिल करवाने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई देगी, इस नंबर पर हमसे WhatsApp के थ्रू कंटेक्ट कर सकते हैं और इस फॉर्म को हमारी टीम आपको फिल कर कर दे देगी। उसके लिए मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ का जो कि फॉर्म फिलिंग की चार्ज होगी वो आपको पे करनी होगी। हमारी टीम आपको ये फॉर्म घर बैठे फिल कर कर दे देगी। यहाँ आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं कि अभी तक हमारी टीम ने 400 से प्लस फॉर्म को फिल भी कर दी है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है इस फॉर्म को हमारे टीम के थ्रू फिल करवाने के लिए तो आपको जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रही होगी इस नंबर पर आप WhatsApp पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप कोई भी जनरल क्वेरीज वहां पर नहीं पूछेंगे। अगर आपको फॉर्म फिल करवानी हो तभी आप कॉन्टैक्ट करेंगे। जनरल कोई भी क्वेरीज हो तो आप वीडियो के कॉमेंट बॉक्स पर हमसे कॉमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड, कैप्चा को फिल करता हूँ, फिर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। अब लॉगिन करते ही आपके सामने में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कांस्टेबल फायर मेल की जो रिक्रूटमेंट है वो अभी स्टार्ट है। उसके आगे में आपको यहाँ पर क्लिक here to apply का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेनी है, फिर स्क्रॉल कर कर नीचे आनी है, then आपको यहाँ पर कंटिन्यू कर लेनी है। कंटिन्यू करने के बाद आपको सबसे पहले कैंडिडेट डिटेल्स को इंटर करनी होगी जो कि आपके रजिस्ट्रेशन के थ्रू ये फेच आपकी डिटेल्स को कर लेगी। उसके बाद आपको स्क्रॉल करनी है, यहाँ पर आपको कैटेगरी चूज करनी है, आप किस कैटेगरी के लिए इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं। अगर आप एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे तो आपके लिए ये फॉर्म फ्री है, और अगर आप ओबीसी या फिर जनरल कैटेगरी जैसी कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे तो आपको यहाँ पर कुछ पेमेंट करनी होगी, यानी कि हंड्रेड रुपीज़ की पेमेंट आपको इस फॉर्म की करनी होगी। तो चलिए मैं यहाँ से कोई एक कैटेगरी को चूज़ करता हूँ, फिर आपको यहाँ पर अपनी नेशनलिटी यहाँ ऑटोमेटिक आपको दिखाई दे देगी। उसके बाद आपको यहाँ पर सबसे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपकी जो है उसे आपको इंटर करनी होगी। ट्वेल्थ ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन जो भी आपने कर कर रखी होगी उसे आप यहाँ पर इंटर करेंगे। ट्वेल्थ अगर आपने की है तो आपकी साइंस सब्जेक्ट होनी चाहिए, तो यहाँ पर आपको क्लिक करनी है। फिर आपको यहाँ पर अपनी रिलीजियंस को सेलेक्ट करनी है कि आप किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर हिंदू सेलेक्ट करूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ कुछ ऑप्शंस दिखाई देगी जो ऑटोमेटिक यहाँ पर नो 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 आपको दिखाई देगी, तो आप इसे चेंज नहीं करेंगे, आप इसे नो नो कर कर ही रखेंगे। Then आपको यहाँ से स्क्रॉल करनी है। फिर आपसे यहाँ पर आपकी स्टेट या फिर डोमिसाइल पूछी जाएगी, तो आप जिस भी स्टेट्स के हैं उसे आपको यहाँ पर इंटर करनी होगी। फिर आपको यहाँ पर अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करनी होगी, आप उस स्टेट में जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उसे इंटर करेंगे। फिर आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है कि क्या आप माइग्रेट हुए हैं किसी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में। अगर आप किसी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाकर बसे हुए हैं तो आपको यस करनी है, नहीं तो यहाँ पर नो कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी आइडेंटिफिकेशन मार्क को इंटर करनी है, आपके बॉडी में जो भी निशान होगी उसे आपको यहाँ पर इंटर करनी होगी दोनों में। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी परमानेंट एड्रेस को इंटर करनी होगी, उसके लिए आपको यहाँ पर अपनी एड्रेस आप इंटर करेंगे, पोस्ट इंटर करेंगे, स्टेट को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट को आप सेलेक्ट करेंगे अगेन। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी पिन कोड को इंटर करनी है, और अगर आपकी परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम है तो परमानेंट एड्रेस को फिल करने के बाद आपको इस बॉक्स के ऊपर टिक कर देनी है। और अगर आपकी दोनों एड्रेस अलग अलग है तो आप दोनों एड्रेस को मैनुअली यहाँ पर इंटर करेंगे। फिर आपको यहाँ पर स्क्रॉल करनी है। अब यहाँ 23 नंबर पर आपको बोली जा रही है कि आपकी फोटो में डेट होनी चाहिए, यानी कि जिस भी डेट्स में आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं उससे तीन महीने के पीछे की डेट आपकी फ़ोटो पर होनी चाहिए। तो वही चीज़ आपको यहाँ पर पूछी जा रही है कि आपकी फ़ोटो में कौन सी डेट है, उस डेट को आप यहाँ पर एंटर करेंगे। फिर आपसे पूछी जा रही है कि जो भी फ़ोटो में डेट आपने दी है वो डेट क्लियरली दिखाई देती है या क्लियरली प्रिंटेड है आपके फोटोग्राफ्स पर, तो आपको यहाँ पर यस कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करनी है। फिर आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है कि क्या आपको किसी भी कोर्ट ने दोषी ठहराया है किसी भी केस में, तो अगर आपको ठहराया गया है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। फिर आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है कि क्या आपके ऊपर कोई भी पेंडिंग केस है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ पर सारे डिटेल्स को नो ही करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर इस बॉक्स के ऊपर टिक करनी है। Then आपको यहाँ पर सेव एंड प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी है। Then आपके सामने में यहाँ पर इस तरह की पॉपअप आ जाएगी कैंडिडेट डाटा सेव सक्सेसफुली का, तो फिर आपको ओके कर लेनी है। Then आपकी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। एप्लीकेशन प्रीव्यू को आपको यहाँ पर एक बार चेक करनी है कि आपने जो जो भी डिटेल्स को यहाँ पर इंटर की है सारी डिटेल्स आपकी सही है या फिर नहीं है। मैं यहाँ पर सारी डिटेल्स अपनी डेमो के तौर पर दिखा रहा हूँ, मेरा कोई भी एक्चुअल डाटा यहाँ पर मैंने इंटर नहीं की है। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने सारे डिटेल्स को यहाँ पर चेक करेंगे। उसके बाद आपको अगर लगती है कि यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स सही है तो आपको यहाँ पर इस बॉक्स के ऊपर टिक करनी है, फिर फाइनल सबमिशन के ऊपर क्लिक कर देनी है। और अगर आपको लगती है कि आपकी कोई भी डिटेल्स रॉन्ग आपने इंटर कर दी है तो आपको एडिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर कर आप उसे फिर से दोबारा चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ कि अगर आप कोई भी डिटेल्स को यहाँ पर गलत इंटर करते हैं और बाद में आपको पता चलती है कि आपने वो डिटेल्स को गलत इंटर कर दी है, तो बाद में जब करेक्शन की डेट आएगी उस समय आपको कोई भी डिटेल्स अगर आप चेंज करेंगे तो उस डिटेल्स को चेंज करने के लिए आपको दो सौ रुपये की एक्स्ट्रा पेमेंट करनी होगी और आपने जो भी वन टाइम रजिस्ट्रेशन करते समय डिटेल्स को इंटर की होगी उसे आप चेंज नहीं कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर इस बॉक्स के ऊपर टिक करता हूँ, फिर फाइनल सबमिशन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर आपको ओके कर देनी है। ओके करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले अपनी एज प्रूफ के लिए आपको टेंथ की सर्टिफिकेट आप इंटर कर सकते हैं या फिर कोई सर्टिफिकेट जिसके ऊपर आपकी एज मेंशन हो उसे आपको यहाँ पर इंटर कर देनी है। फिर आपको अपनी एजुकेशन सर्टिफिकेट इंटर करनी है, सारी पीडीएफ फॉर्मेट में होगी और सबकी साइज जो है वो एक एमबी के बराबर या तो फिर उससे कम होनी चाहिए, एक एमबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आप यहाँ पर एजुकेशन सर्टिफिकेट पर अपनी ट्वेल्थ की एजुकेशन सर्टिफिकेट को इंटर करेंगे। फिर आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटो को इंटर करनी है। फ़ोटो आप जेपीजी या फिर जेपीईजी फाइल्स में आप यहाँ पर सबमिट करेंगे जिसकी साइज 20 केबी से 50 केबी के बीच में होनी चाहिए। फिर आपको यहाँ पर अपनी सिग्नेचर को इंटर करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है। यहाँ मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आप जो भी सर्टिफिकेट को यहाँ पर अपलोड करेंगे उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करनी होगी। सारी डिटेल्स को यानी कि सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपने सारे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। उसके बाद आपको ओके कर देनी है। यहाँ पर मैंने अपने कैटेगरी एससी को सेलेक्ट किया था तो मेरे लिए ये फॉर्म फ्री है। अब आपको यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करनी है और अगर आप यूआर या फिर ओबीसी कैटेगरी से आते होंगे तो आपको यहाँ पर पहले फी पेमेंट करनी होगी, उसके बाद ही आपके सामने में प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आपको प्रिंट एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक कर कर अपने एप्लीकेशन के प्रिंट आउट को यहाँ से प्रिंट कर लेनी है। उसके लिए आपको प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। फिर इस पीडीएफ को आपको सेव कर कर रख लेनी है। यहाँ मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ कि अगर आप इस फॉर्म को अपने से फिल नहीं कर पा रहे होंगे तो इस फॉर्म को आप हमारे टीम के थ्रू भी फिल करवा सकते हैं। उसके लिए मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ का एक मिनिमम अमाउंट पे करना होगा। आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रही होगी, आप चाहे तो इस नंबर पर हमसे WhatsApp पर कंटेक्ट कर सकते हैं और इस फॉर्म को हमारे टीम के थ्रू फिल करवा सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से ही कर दीजिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर भी रख सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूं।